जय हिंद बच्चों, apna schoolonline चैनल में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा चैप्टर है Natural Resources में Vegetation and Wildlife। तो देखिए जो अर्थ हमारा प्लेनेट है ये इतना खूबसूरत प्लेनेट नहीं था स्टार्टिंग में। तो स्टार्टिंग में ये एक बैरन प्लेनेट था जहाँ पे कोई लाइफ नहीं थी वाटर में और ना ही लैंड पर। तो स्लोली स्लोली ऑर्गेनिजम्स ने ग्रो करना शुरू किया और उसके बाद ही एनिमल्स एंड प्लांट्स का फॉर्मेशन हुआ, जो कि आज की डेट में हम देख सकते हैं। तो देखिए असेंबलेंस ऑफ प्लांट स्पेसीज, तो देखिए सभी प्लांट्स को, चाहे वो फॉरेस्ट हैं, चाहे वो ग्रासेस हैं, चाहे वो शर्ब्स हैं, चाहे वो हर्ब्स हैं, इन अगर सबको हम कंबाइन कर दें तो कंबाइंड हम इनका नाम क्या ले सकते हैं, इनको कह सकते हैं नेचुरल Vegetation, क्योंकि ये नेचुरल वे में प्रोड्यूस हुई हैं, हमने इनको प्रोड्यूस नहीं किया, ये नेचर के द्वारा प्रोड्यूस की गई हैं। तो फॉरेस्ट को, सभी तरह के ग्रासेस को और शर्ब्स को, हर्ब्स को हम कंबाइंडली नेचुरल Vegetation कह सकते हैं। तो नेचुरल Vegetation में देखिए दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं भी प्लांट्स को ग्रोथ करने के लिए। तो दो वो फैक्टर्स क्या हैं, एक तो है देखिए टेम्परेचर, जो टेम्परेचर है वो बढ़िया होना चाहिए, हॉट होना चाहिए। सेकंड क्या है, साथ ही साथ रेनफॉल भी अच्छा होना चाहिए। अगर दोनों चीज़ मिल जाए, गर्मी भी और प्लस में रेनफॉल भी काफ़ी ज़्यादा समय सेम सेम टाइम पे, तो जो प्लांट्स हैं वो ज़्यादा ग्रोथ करते हैं। तो दोनों फैक्टर्स नेचर जहाँ नेचर नेचर जहाँ पे दे देती है प्लांट्स को, वहाँ पे प्लांट्स ज़्यादा ग्रो करते हैं और डेंस होते हैं। तो आइए बात करते हैं उन एरियाज़ की जहाँ पे रेनफॉल बहुत होता है। तो ज़्यादा रेनफॉल के कारण वहाँ हाई हॉट भी रहेगा टेम्परेचर, क्योंकि सन निकलेगा, तो उसके कारण वहाँ पे जो प्लांट्स होते हैं वो काफ़ी डेंस होते हैं और थिक होते हैं और टॉल होते हैं। लेकिन उन एरियाज़ में जहाँ पे रेनफॉल कम होती है, तो रेन जैसे कि डेजर्ट्स हो गया, रेगिस्तान हो गए, वहाँ पे देखिए जो प्लांट्स होंगे वो डेंस नहीं होंगे, वहाँ पे शर्ब्स होंगे, शॉर्ट अपने साइज़ के ट्रीज़ होंगे जो कॉमनली मिलेंगे आपको। तो वहाँ पे जो आपस में फासला होगा ट्रीज़ का वो ज़्यादा होगा और शॉर्ट ट्रीज़ मिलेंगे, क्योंकि उनको दो फैक्टर्स हॉट और रेन नहीं मिला, रेन कम मिलने से उनकी ग्रोथ कम हुई। अब देखिए जहाँ पे कोल्ड रीजन्स है, जहाँ पे टेम्परेचर ठंडा रहता है, वहाँ पे ग्रोइंग सीजन कम होता है। तो ग्रोइंग सीजन कम होने से क्या है, प्लांट्स को कम टाइम मिलता है ग्रो होने में, इसलिए उनकी हाइट भी, उन पौधों की हाइट में जो कोल्ड रीजन्स में होते हैं उनकी हाइट भी स्लो होती है, कम होती है। तो देखिए वहाँ पे मोस्टली मोसिस तरह की तरह ये हरे हरे से घास से होता है, और सेकंड लीचन्स जो पेड़ की छाल पे ये लगते हैं छोटे छोटे से धब्बे से, ये लीचन्स इस तरह के पौधे ही होते हैं। अब करें क्लासिफिकेशन ऑफ फॉरेस्ट की बात करें तो देखिए फॉरेस्ट को हम तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट है ट्रॉपिकल हार्ड वुड फॉरेस्ट, जो ट्रॉपिकल एरियाज में मिलते हैं, हार्ड वुड होती है इनकी फॉरेस्ट की। इनकी भी दो कैटेगरीज हैं, tropical evergreen forest and tropical deciduous forests. इनको आगे डिस्कस करेंगे। सेकंड है मेडिटेरियन फॉरेस्ट, जो मेडिटेरियन सी के आसपास मिलते हैं। थर्ड है टेम्परेट सॉफ्टवुड फॉरेस्ट, जो कि ठंडे इलाकों में माउंटेन्स में मिलते हैं।
तो आइए बात करते हैं सबसे पहले ट्रॉपिकल हार्डवुड फॉरेस्ट में ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट की। तो देखिए इनको एवरग्रीन फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल फॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि ये throughout the year evergreen रहते हैं और ट्रॉपिकल मीन जो ट्रॉपिकल एरियाज के आसपास रहते होते हैं ये ट्रीज, इसके लिए इनको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं क्योंकि वहाँ पे रेन जो है काफ़ी ज़्यादा होती है थ्रू आउट द ईयर। तो हैवी रेन के कारण इनका नाम है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो देखिए ये इक्वेटर के ट्रॉपिक रीजन के पास होते हैं तो इसलिए इनको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट भी कहते हैं। और यहाँ पे बरसात काफ़ी अच्छी होती है और टेम्परेचर भी हॉट रहता है, तो दोनों कंडीशन मिलने के कारण यहाँ पे ये जो ट्रीज़ हैं एवरग्रीन रहते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो सभी ट्रीज़ हैं फॉरेस्ट के वो डेंस होते हैं, थिकली पॉपुलेटेड होते हैं, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। और ये अपने जो लीव्स है वो कभी श्रेड नहीं करते सेम टाइम पे, ये हमेशा आपको हरे भरे लगेंगे। इनमें श्रेडिंग जो लीव्स है कम होती है क्योंकि दोनों फैक्टर्स इनको थ्रू आउट देर मिलते रहते हैं और ये हमेशा इसलिए ग्रीन दिखते हैं। तो इनकी फेवरेबल कंडीशंस मिलती हैं इनको पौधों को, एक तो रेनफॉल बढ़िया होता है, कि सेकंड क्या है इनमें टेम्परेचर बढ़िया रहता है। तो दोनों के कारण ये हमेशा ग्रो करते रहते हैं और कभी भी इनको नीड नहीं पड़ती अपना पत्ते श्रेड करने की। पत्ते सभी श्रेड करते हैं जब उनको मॉइस्चर को रिटेन करना होता है, बचाना होता है, तो ऐसी जरूरत नहीं पड़ती। तो फीचर्स की बात करें इन फॉरेस्ट की, तो देखिए फीचर्स में क्या है, सबसे वन फर्स्ट पॉइंट है कि ये जो ट्रीज़ होते हैं ये 60 मीटर तक हाइट के भी हो सकते हैं, सबसे ज़्यादा लॉन्गेस्ट ट्री यहाँ मिलते हैं। और सेकंड है सेवरल स्पेसीज, बहुत ज़्यादा तरह की प्रजातियाँ इन जंगलों में मिलती हैं। थर्ड है जो इनकी जो ग्रोथ होती है काफ़ी डेंस होती है, काफ़ी एक दूसरे के साथ साथ होते हैं ये। फोर्थ के इनकी जो लीव्स होते हैं ब्रॉड होते हैं वो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से इनका जो मॉइस्चर है वो सरप्लस मॉइस्चर एवेपोरेट हो सके, ट्रांसपीरेशन हो सके, क्योंकि इनके पास बहुत पानी होता है। तो टाइपिकल ट्रीज जो है इस एरिया की, इस फॉरेस्ट के बोन में क्या है, कुछ कैटेगरीज हैं जो कॉमन ट्रीज इन एरियाज के। नंबर वन है इसमें हमारा महागनी ट्री, जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। सेकंड है एबोनी ट्री। थर्ड देखिए जो कॉमन ट्री मिलता है यहाँ पे वो है रबड़ प्लांट या रबड़ ट्री कह सकते हैं इसको। देखिए ट्री होता है ये। आगे है इसमें देखिए पालम ट्री। नेक्स्ट इसमें जो ट्री मेन मिलता है वो है रोज़वुड ट्री। तो ये इसके पॉपुलर ट्रीज हैं फॉरेस्ट में पाए जाने वाले। अगर बात करें इन फॉरेस्ट की इंडिया में कहाँ कहाँ हैं, तो देखिए ये वेस्टर्न घाट्स के आसपास मिलते हैं ट्रीज़, जो हमारी इंडिया में वेस्ट तरफ। और सेकंड ये केरला स्टेट में मिलते हैं हमारे ट्रीज़, जिनको एवरग्रीन ट्री कहते हैं। बाकी ये नॉर्थ ईस्ट पार्ट्स में मिलते हैं इंडिया के, और अंडमान निकोबार आइलैंड्स पे इन ट्रीज़ का आपको मिलने को मिल जाएंगे। देखिए अगर वर्ल्ड की बात करें तो ये अफ्रीका में मिलते हैं ट्रीज़। जैसे कि देखिए मैप में अफ्रीका में तीन चार जगह हैं, एक तो घाना है, सेकंड है अपना कैमरून, थर्ड है अफ्रीका में ही नाइजीरिया, फोर्थ है वहीं पे गैबोन। इन जगह पे ये ट्रीज़ आपको मिल जाएंगे।
तो सेकंड बात करते हैं ट्रॉपिकल हार्डवुड ट्रीज में second category B category tropical deciduous forest. देखिए डिसीडियस फॉरेस्ट का मतलब क्या है, अब देखिए ये मानसून टाइप ऑफ ट्रीज आ गए। ट्रॉपिकल डिडीसियस मीन ये पत्ते श्रेड करेंगे, इनको मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं क्योंकि मानसून के कारण ही ये ग्रो करते हैं। यहाँ पर रेनफॉल में ही इनकी ज़्यादा ग्रोथ होती है तो इनको मानसून ट्रीज़ भी कहते हैं। तो ये फॉरेस्ट जो है कॉमनली हमारे इंडिया में मिलते हैं क्योंकि हमारा जो वेदर है वो मानसून टाइप ऑफ वेदर है इंडिया का, तो ये मानसून टाइप वेदर वाले फॉरेस्ट हमारे इंडिया में मिलते हैं। तो ये वेट एंड ड्राई सीजन में सर्वाइव करते हैं। यहाँ पे टेम्परेचर जो होता है वार्म होता है क्लाइमेट हमारा। तो देखिए यहाँ पे जो रेनफॉल होती है मेनली जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में होती है और रेनफॉल जो है हंड्रेड से टू हंड्रेड सेंटीमीटर के आसपास ही होती है। मीन्स रेनफॉल ना ज़्यादा ना कम, ठीक से ही होती है। तो ऐसी जगहों पे ये ट्रीज़ आपको मिलते हैं मेनली इंडिया में। तो इंडिया में बात करें तो देखिए ये ट्रीज़ हमारे म्यांमार जो पड़ोसी देश है वहाँ पे मिलेंगे आपको, और इंडिया में मिलेंगे, और साउथ चाइना में भी आपको मिलेंगे जो कि हमारे इंडिया के साथ टच करता है नॉर्थ की तरफ। अगर वर्ल्ड की बात करें तो देखिए ये नॉर्दर्न अमेरिका में मिलते हैं। अब बात करें कि यहाँ पे ट्रीज़ की, तो ये ट्रीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा डेंस नहीं होते, जैसे कि पहली कैटेगरी थी इनकी एवरग्रीन फॉरेस्ट की, इनमें काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा गैप होता है उनके कंपैरेटिवली। जो उनके पत्ते होते हैं वो ब्रॉड और मीडियम साइज़ दोनों तरह के होते हैं, क्योंकि ये इनके पास इतना सरप्लस मॉइस्चर नहीं होता, क्योंकि बरसात के मौसम में ग्रो करते हैं तो उनके मुकाबले इनका लीफ साइज़ छोटा होता है एवरग्रीन के मुकाबले। और ये अपने पत्ते जो है श्रेड करते हैं अपना मॉइस्चर को रिटेन करने के लिए ड्राई सीजन्स में, ताकि इनका मॉइस्चर वहाँ से लॉस ना हो जाए ट्रांसपीरेशन से। तो ये पत्तों को झाड़ते हैं जैसे कि दूसरे ट्रीज़ नहीं करते थे इसी कैटेगरी में। तो इनकी हाइट है होती है जो तीस से चालीस मीटर्स के आसपास होती है, जबकि एवरग्रीन की सिक्सटी मीटर्स होती थी। तो अगर कॉमन ट्रीज़ की बात करें इन एरियाज़ के कि कौन-कौन से कॉमन ट्रीज़ हैं इन एरिया के, तो सबसे पहले है सॉल्ट ट्री, सेकंड है इसमें टीक ट्री जो कि पॉपुलर या कॉमन ट्री है या जो ज़्यादातर इस, इसे जंगलों में पाए जाते हैं। आगे है सैंडलवुड ट्री, फोर्थ है बैम्बू ट्री और फिफ्थ है शीशम ट्री। तो ये मेन ट्री हैं जो कॉमन पाए जाते हैं इन एरियाज़ में। और अगर बात करें एनिमल्स की, तो एनिमल्स जो पाए जाते हैं ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट में वो है लॉयन, टाइगर, एलिफेंट और कई तरह की स्पेसीज हमारी रेप्टाइल्स की, जैसे कि क्रोकोडाइल्स हो गए, स्नेक्स हो गए, स्कॉर्पियंस हो गए, टॉर्टोइज हो गए, तो इनकी कैटेगरीज काफ़ी तादाद में पाई जाती है। तो सेकंड हमारी कैटेगरी है मेडिटेरियन फॉरेस्ट की। तो मेडिटेरियन फॉरेस्ट जो होते हैं वो मेडिटेरियन सी के आसपास अराउंड एरियाज में पाए जाते हैं, तो इनकी इसलिए इनका नाम मेडिटेरियन फॉरेस्ट भी कहा जाता है इनको।
तो देखिए आप देख सकते हैं ये डायग्राम में मेडिटेरियन जो है सी है, तो इनके आसपास के एरियाज में ये पा-, पाए जाते हैं, तो इसलिए इनका नाम ऐसा पड़ा है। तो ये मेनली यूरोप में, एशिया में, नॉर्थ अफ्रीका में और west parts of South Africa में मिलते हैं। तो देखिए मैप में देख सकते हैं हम Europe, North Africa, South Asia, Africa, तो इन एरियाज़ में ये मोस्टली पाए जाते हैं और ये एशिया में भी पाए जाते हैं। तो देखिए ये जो फॉरेस्ट होते हैं इनमें काफ़ी गैप होता है, ये काफ़ी डेंस नहीं होते और यहाँ पे जो है ड्राई सी समर होती है, तो लेस रेनफॉल के एरियाज़ में ये होते हैं, इसलिए इनको D D C S trees, sorry Mediterranean forest कहते हैं। ये फॉरेस्ट जो है इनमें काफ़ी ज़्यादा गैप होने करके इनको वाइडली स्कैटर्ड फॉरेस्ट में ट्रीज़ होते हैं और जो इनके पत्ते होते हैं वो वैक्सी होते हैं, स्पाइनी होते हैं और स्मॉल होते हैं, ताकि ये ज़्यादा मॉइस्चर को ट्रांसपिरेट ना कर सके, मॉइस्चर के लॉस को बचाने के लिए वैक्सी पत्ते होते हैं ताकि मॉइस्चर कम यहाँ से निकले, इसको रिटेन कर सकें ये। नेक्स्ट बात करें तो ये देखिए ये जो, जो फॉरेस्ट होते हैं इनकी जो रूट्स होती हैं वो काफ़ी लंबी होती हैं, डीप होती हैं, ताकि ये अर्थ के नीचे से पानी को ले सकें, क्योंकि सक कर सकें, क्योंकि इनके यहाँ पे बरसात कम होती है। उनकी ट्रंक्स होती हैं वो काफ़ी थिक होती हैं दूसरे ट्रीज़ के मुकाबले, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा वाटर को वहाँ स्टोर कर सकें। तो आगे देखिए बात करें इंपॉर्टेंट ट्रीज़ की इन फॉरेस्ट की, तो देखिए यहाँ पे एक तो है हमारा जो ट्री है वो है कॉर्क ट्री, सेकंड है देखिए ऑलिव ट्री, थर्ड है सिट्रस ट्रीज़। जो जितने भी सिट्रस ट्रीज़ हैं, सिट्रस फ्रूट्स वाले, वो भी इस कैटेगरीज में आते हैं। तो पॉपुलर एनिमल स्पेसीज की बात करें जो मेडिटेरियन फॉरेस्ट में मिलते हैं, वो देखिए मेडिटेरियन मॉन्क सील है। सेकंड एनिमल्स की बात करें तो बारबेरी मैकाओ। थर्ड है देखिए ग्रीन टॉर्टोइज। आगे देखिए बिल्ली जैसा जानवर है लाइबेरियन लाइन्स लाइनक्स। बाकी बस्टर्ड, ग्रेट बस्टर्ड नाम का जो बर्ड भी यहाँ पे पॉपुलरली पाया जाता है। तो देखिए नेक्स्ट कैटेगरी हमारी ट्रीज़ की टेम्परेट सॉफ्टवुड फॉरेस्ट, जहाँ पे टेम्परेचर जो है कम होता है। तो ये फॉरेस्ट वहाँ पाए जाते हैं जहाँ पे लो टेम्परेचर होता है हमारा, तो इसलिए इनको हम कॉनिफेरिय कॉनिफेरियस फॉरेस्ट भी कहते हैं, क्योंकि इन फॉरेस्ट में जो ट्रीज़ होते हैं उनकी जो शेप होती है वो कॉनिकल शेप होती है, कोन की शेप में होती है, इसलिए इनको कॉनिफेरियस फॉरेस्ट भी कहते हैं। और लेकिन ये ट्रीज़ माउंटेन्स पे पाए जाते हैं, इनको इनको माउंटेन फॉरेस्ट भी कहते हैं। इंडिया में मोस्टली इनको माउंटेन फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये माउंटेन्स पे मिलते हैं हिमालय के स्लोप्स में।
तो देखिए ये पिक्चर है इन ट्रीज़ की, माउंटेन ट्रीज़ की, जो माउंटेन्स पे हैं, कोल्ड रीजन्स में है, यहाँ पे ठंड होती है। ये वर्ल्ड में उन पार्ट्स में मिलेंगे जहाँ पे ठंड ज़्यादा होती है। और इनकी जो शेप है वो कॉनिकल शेप होती है ताकि जो बर्फ़ वगैरह शेड हो सके। और इनकी प्रिसिपिटेशन जो है वो स्नो की फॉर्म में होती है, रेन नहीं होती यहाँ पे, स्नो ही होती है। तो इनकी जो साइज़ है इनका टॉल होता है और कॉनिकल शेप्स होती हैं। इसका कारण क्या है कि कॉनिकल शेप के कारण इनके ऊपर जो बर्फ़ है वो जमा नहीं होती, वो कॉन शेप होने के कारण नीचे गिर जाती है, जिसके कारण ये सर्वाइव करते रहते हैं। जो इनके लीव्स होते हैं वो थिक नीडल शेप होते हैं, क्यों ताकि इनमें बर्फ़ का, स्नो का कोई इफेक्ट ना पड़ सके और स्नो आराम से इसमें से श्रेड हो सके। और ये कभी भी अपने लीव्स को श्रेड नहीं करते, कभी भी अपने पत्ते झाड़ते नहीं हैं। और इम्पोर्टेंट ट्रीज जो इस कैटेगरी में आते हैं, इन फॉरेस्ट में आते हैं, उनकी बात करें तो देखिए सबसे पहले है पाइन ट्री, जो मोस्टली इस तरह के एरियाज़ में, इस तरह के एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट करते हैं। सेकंड है स्प्रू ट्री, थर्ड है सीडर ट्री, आगे है नेक्स्ट सिल्वर फर ट्री, जो सिल्वर जैसे रंग के कारण, शेप के कारण लगता है। आगे है सेकंड अपना next chestnut tree, walnut tree. तो ये पॉपुलर ट्रीज़ हैं जो इस तरह के forests में पाए जाते हैं। इनकी काफ़ी कमर्शियल इंपॉर्टेंस होती है क्योंकि ये पल्प पेपर बनाने के लिए और प्लाईवुड बनाने के लिए काम आते हैं। आगे एनिमल्स की बात करें जो फाउंड होते हैं सॉफ्टवुड फॉरेस्ट में, वो देखिए उनमें फर्स्ट जो एनिमल है, जो पॉपुलर एनिमल है वो है कश्मीरी स्टैग। सेकंड है स्पॉटेड डियर, जो मोस्टली जहाँ पे लार्ज अमाउंट में क्वांटिटी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास तिब्बतन एंटीलोप और स्नो लेपर्ड और गोल्डन ईगल, ये मोस्टली इस तरह के फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। तो देखिए बात करें एडवांटेजेस की फॉरेस्ट की, तो फॉरेस्ट से हमें बहुत एडवांटेज है। ये हमें ब्रीदिंग, हमारे लंग्स हैं हमारी अर्थ के, ये कन्वर्ट करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में, तो ये हमारे लिए सिविलाइजेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो सबसे बड़ा योगदान है। सेकंड क्या है, ये सेव हैबिटेट है फॉर द बिल्ड एनिमल्स। जितने भी बिल्ड एनिमल्स हैं, हमारे बर्ड्स हैं, वो सभी के सभी यहाँ पे सेफली रह रहे हैं, उनके लिए सेफ प्लेस है ये। थर्ड क्या है इनका बेनिफिट जो है वो है मैनी पीपल जो है डिपेंड करते हैं अपनी डेली नीड्स के लिए फॉरेस्ट के ऊपर। तो देखिए यहाँ से लोग लकड़ियाँ इकट्ठी करते हैं, फूड गैदर करते हैं और नीडी हर्ब्स यूज़ करते हैं। फोर्थ बेनिफिट क्या है ट्रीज़ का, tree help in keeping the earth, हमारी अर्थ को ये कीप करते हैं, कूल रखते हैं। और फिफ्थ क्या है, फॉरेस्ट क्या है, हम ये ट्रांसपीरेशन करते हैं, वाटर को एवेपोरेट करते हैं, इसलिए ये रेन फॉल करने में भी हमारा हेल्प करते हैं क्योंकि ये मॉइस्चर है वो हवा में बना रहता है। सिक्स्थ इसका बेनिफिट जो है वो है रूट्स जो है बाइंड करती हैं सॉइल को, जिसके कारण सॉइल इरोजन कम होता है और जो फ्लड्स होते हैं वाटर का स्पीड भी स्लो करते हैं, फ्लड्स की स्पीड भी ये स्लो करते हैं।
आगे देखिए जो डिफॉरेस्टेशन है ट्रीज़ का वो बहुत ज़्यादा गंभीर प्रॉब्लम है। इसके कारण क्या होता है, कई सारे Wildlife का जो हैबिटेट है वो ख़त्म हो जा रहा है। इससे कारण इकोलॉजिकल इम्बैलेंस हो रहा है, कोई चीज़ बढ़ रही है, कोई चीज़ कम हो रही है। आगे देखिए सॉइल इरोजन ज़्यादा हो रहा है क्योंकि ट्रीज़ नहीं होगी तो सॉइल इरोज होगी, पॉल्यूशन बढ़ेगा क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। तो इसलिए डिफॉरेस्टेशन एक बहुत ज़्यादा हमारे लिए प्रॉब्लम है। इसको सॉल्व करने के लिए हमें कई स्टेप्स लेने चाहिए, जिसमें से एक स्टेप है अफॉरेस्टेशन एट लार्ज स्केल। हमें ज़्यादा से ज़्यादा जंगल लगाना चाहिए और पॉलिसी बनानी चाहिए, each one plant one tree. Third क्या है, हमें एफिशिएंट यूज़ करना चाहिए फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स का, ना ज़्यादा यूज़ करना चाहिए ना कम, जायज़ करना चाहिए। हमें लॉज बनाने चाहिए प्रोटेक्ट करने के लिए फॉरेस्ट को। हमें डिस्करेज करना चाहिए शिफ्टिंग फार्मिंग को, जो लोग शिफ्टिंग फार्मिंग करते हैं उसको रोकना चाहिए। आगे बात करते हैं Wildlife की। तो देखिए Wildlife है, इसमें सभी तरह के नॉन डोमेस्टिक एनिमल्स आते हैं, जिसमें कि आप बर्ड्स की बात करें सभी तरह के बर्ड्स आ गए, फिशेज आ गई और एनिमल्स आ गए, सबको मिला के ग्रुप का नाम दे दिया हमने Wildlife. तो ये सभी के सभी नॉन डोमेस्टिक हैं, को इनमें हम इनको घर पे नहीं रखते, ये नॉन डोमेस्टिक में जितने बर्ड हैं इनको Wildlife कहते हैं। देखिए जो Wildlife है वो प्लेस टू प्लेस वेरी करती है। अब हमारे इंडिया की बात करें, हमारे यहाँ पे और कई और तरह के बर्ड्स एंड एनिमल्स मिलेंगे, और, और किसी जगह की बात करें तो वहाँ पे जो एनिमल्स और बर्ड्स मिलते हैं वो और, और तरह के होंगे। तो देखिए इसलिए Wildlife जो है वो सब जगह सेम नहीं होती। देखिए ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में देखिए हमारे वहाँ पे कोयला बियर मिलेगा आपको, जो कि हमारे इंडिया में नहीं मिलता। वहाँ पे एमो मोस्टली मिलता है, हमारे इंडिया में एमो ज़्यादा नहीं। वहाँ पे देखिए एक ये पक्षी है कोकाबुरा, जो कि हमारे नहीं मिलती। इसलिए जो Wildlife है ये भी प्लेस टू प्लेस वेरी कर रही है। अगर हम एडवांटेज की बात करें, देखिए तो फर्स्ट ये हमारी नेशन का ब्यूटी है, इससे टूरिज्म बढ़ता है। सेकंड क्या है, हमारे Wildlife सेंचुरीज बनेगी तो लोग, लोगों को जॉब्स मिलती हैं। थर्ड, एनिमल बिहेवियर से हम नेचुरल डिजास्टर्स का पता लगा के लोगों की जान बचा सकते हैं। फोर्थ क्या है, dead and decaying animals and plants से ह्यूमस पैदा होती है जो कि सॉइल को फर्टाइल करते हैं। फिफ्थ क्या है, ये मेंटेन करते हैं हमारा इको बैलेंस, हर चीज़ का बैलेंस बना के रखते हैं। आगे देखिए नीड क्या है हमें कंजर्वेशन ऑफ Wildlife की, हमें Wildlife को क्यों बचाना चाहिए। देखिए इसका रीज़न क्या है कि कुछ एनिमल्स हमारे एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, हमारे एनिमल्स खत्म हो रहे हैं, तो इसलिए हमें इनको बचाना चाहिए। सेकंड क्या है, डे बाय डे फॉरेस्ट वो है डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, इसलिए हमें Wildlife का कंजर्वेशन करना चाहिए। एनिमल जो है उनको हंटिंग करने के कारण भी उनकी Wildlife को हमें कंजर्व करना है। एनिमल्स ने अपना लॉस्ट कर दिया हैबिटेट, इसलिए हमें इनको बचाना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए क्यों स्टेप्स हम जो लेंगे इसको कंजर्व करने के लिए, वो स्टेप्स में फर्स्ट स्टेप है हमें बैन करना चाहिए हंटिंग को, पोचिंग को विल्ड एनिमल्स की और बर्ड्स की। सेकंड, हमें killing of the wildlife punishable एक सज़ा वाला एक्ट बनाना चाहिए इसमें कि उनको सज़ा होगी जो ऐसा करेंगे। थर्ड क्या हमें बिल्ड करना चाहिए नेशनल पार्क्स को, और बिल्ड करना चाहिए हमें Wildlife सेंचुरीज़ को, जहाँ पे ये जीव जंतु आसानी से कंट्रोल एनवायरनमेंट में बिना किसी रोक टोक रह सकें। तो बात करें नेशनल पार्क की, तो नेशनल पार्क क्या है, देखिए ये एक राष्ट्रीय लेवल पे पार्क है हमारा। तो इसे एक वेल डिफाइंड एरिया है जहाँ पे प्रोटेक्ट करते हैं हम Wildlife को। यहाँ पे किसी को राइट नहीं होता फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स को कलेक्ट करने का, विजिटर्स ओनली यहाँ पे विजिट कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं, वो भी कंट्रोल्ड वे में। तो सेकंड है, देखिए बात करें Wildlife सेंचुरीज़ की, तो सेंचुरीज क्या हैं, ये एक प्री डिफाइंड एरियाज हैं जहाँ पे जंगली जीव नेचुरली ऑकर हो रहे थे, डिक्लेयर्ड प्रोटेक्शन एरियाज हैं। यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटीज़ बहुत कम होती हैं, यहाँ पे हंटिंग करना, ट्री कटिंग बहुत बैन है, और यहाँ पे जो लोग हैं वो हर्ब्स वगैरह या फायरवुड वगैरह इकट्ठी कर सकते हैं। Thanks for watching this video.